हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने एजुकेशनल चैनल में जिसका नाम है न्यू स्टडी प्लानेट। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप भी अच्छे होंगे और आपकी तैयारियां भी अच्छे से चल रही होंगी। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे सितंबर माह के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के कुछ चुनिंदा क्वेश्चंस। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना महत्वपूर्ण वीडियो और लेते हैं अपना पहला प्रश्न। हमारा आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर आईएनएस विक्रांत को भारतीय नौसेना को सौंपा? तो सही उत्तर हो जाएगा कोच्चि में। अगला है, किस बैंक ने हाल ही में cashback credit card launch किया है? किस बैंक ने हाल ही में कैशबैक क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो सही उत्तर हो जाएगा एसबीआई यानी भारतीय स्टेट बैंक ने। दोस्तों, हाल ही में एक राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव का निधन हुआ है, ये किस देश के थे? तो सही उत्तर हो जाएगा ये रूस के थे। हाल ही में आवास से संबंधित ई आवास पोर्टल किसने शुरू किया है? हाल ही में आवास से संबंधित ई आवास पोर्टल किसने शुरू किया है? तो सही उत्तर हो जाएगा अमित शाह ने। अभिनेता रणवीर सिंह को किस फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? अभिनेता रणवीर सिंह को किस फिल्म के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? तो सही उत्तर हो जाएगा फिल्म 83 के लिए। आगे है, देश का पहला वर्चुअल स्कूल हाल ही में कहां पर लॉन्च हुआ है? देश का पहला वर्चुअल स्कूल हाल ही में कहां पर लॉन्च हुआ है? तो उत्तर हो जाएगा दिल्ली में। हाल ही में India's economy from Nehru to Modi a brief history नामक चर्चित पुस्तक के लेखक कौन हैं? हाल ही में India's economy from Nehru to Modi a brief history नामक चर्चित पुस्तक के लेखक कौन है? तो सही उत्तर हो जाएगा पुलापे बालकृष्णन। अगला क्वेश्चन है, सरकार ने हाल ही में ओएनजीसी में अंतरिम प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया है? हाल ही में सरकार ने ओएनजीसी में अंतरिम प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो उत्तर हो जाएगा राजेश कुमार श्रीवास्तव को। भारत ने जैव विविधता संरक्षण पर किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो वो है नेपाल के साथ। हाल ही में एनएसओ के डाटा के अनुसार, हाल ही में एनएसओ के डाटा के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 तिमाही में भारत की जीडीपी विकास दर कितनी रही है? तो सही उत्तर हो जाएगा तेरह दशमलव पाँच।
आगे है, हाल ही में किस राज्य में नुआखाई उत्सव मनाया गया है? हाल ही में किस राज्य में नुआखाई उत्सव मनाया गया है? तो उड़ीसा में मनाया गया है। हाल ही में किस संस्थान ने हाल ही में किस संस्थान ने देश में मृत्यु दर, रुग्णता और सामाजिक आर्थिक बोझ की रिपोर्ट जारी की है? तो सही उत्तर हो जाएगा आईसीएमआर ने आईसीएमआर ने। हाल ही में आकाशवाणी ने समाचार सेवा प्रभाग के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? हाल ही में आकाशवाणी ने समाचार सेवा प्रभाग के महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो उत्तर हो जाएगा वसुधा गुप्ता को नियुक्त किया है। नेक्स्ट है, दिव्यांग पार्क का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? दिव्यांग पार्क का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो कहाँ पे किया गया है? नागपुर में किया गया है। अगला है, दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक, दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक वैदिक तारामंडल का मंदिर, वैदिक तारामंडल का मंदिर कहाँ बनेगा? तो उत्तर है पश्चिम बंगाल में बनेगा। हाल ही में मिस दीवा यूनिवर्स 2022 कौन बनी है? हाल ही में मिस दीवा यूनिवर्स 2022 कौन बनी है? तो बनी है देविता रॉय। हाल ही में सर, हाल ही के सर्वे में दुनिया के तीसरे सबसे धनी व्यक्ति कौन बने हैं? तो उत्तर हो जाएगा गौतम अडानी। हाल ही में अभिजीत सेन का निधन हुआ है, ये कौन थे? हाल ही में अभिजीत सेन का निधन हुआ है, ये किस क्षेत्र के हैं या फिर क्या हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा ये एक अर्थशास्त्री हैं। थाईलैंड में भारत के राजदूत के रूप में अभी अभी किसे नियुक्त किया गया है? थाईलैंड में भारत के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नागेश सिंह को नियुक्त किया गया है। अगला और आखिरी प्रश्न है इस वीडियो का, हाल ही में किस राज्य में विशाल दवा पार्क बनाने की घोषणा की गई है? हाल ही में किस राज्य में विशाल दवा पार्क बनाने की घोषणा की गई है? तो वो राज्य है आंध्र प्रदेश।